बच्चों, Gangwar E R D R institute में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं dr hariom gangwar और बेटा आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि हमारा neet दो हज़ार तेईस का exam kab hoga। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो neet दो हज़ार तेईस के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर चुके हैं, करने वाले हैं या फिर वो फाउंडेशन कर रहे हैं। तो उनके दिमाग में सवाल है कि सर neet दो हज़ार तेईस का exam kab hoga, क्योंकि अगर neet दो हज़ार उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस की बात करें तो इनका ट्रेंड कैसा रहा है। अगर पिछले तीन वर्षों को देखा जाए, क्योंकि कोविड की वजह से ये दो हज़ार बीस का एग्जाम था, इक्कीस का एग्जाम था और बाईस का एग्जाम था, ये काफ़ी डिले हुए। नॉर्मली जो neet का एग्जाम होता है ये मई के फर्स्ट वीक में संडे को होता है, लेकिन अगर आप neet दो हज़ार बीस की बात करें तो neet दो हज़ार बीस का जो एग्जाम हुआ था ये हुआ था थर्टीन सितंबर को। neet दो हज़ार इक्कीस की बात करें तो ये एग्जाम हुआ था बारह सितंबर को और neet दो हज़ार बाईस का जो एग्जाम हुआ ये सत्रह जुलाई को हुआ। तो सवाल ये उठता है कि सर neet दो हज़ार तेईस का जो एग्जाम है ये डिले होगा या फिर अपने नॉर्मल शेड्यूल के हिसाब से होगा। तो अगर हम ट्रेंड को देखें, neet दो हज़ार बाईस के ट्रेंड को देखें और neet दो हज़ार इक्कीस को चेक करें तो इक्कीस में जो एग्जाम हुआ था वो ट्वेल्थ ऑफ सितंबर को हुआ था और अब की बार जो एग्जाम हुआ दो हज़ार बाईस में वो सेवनटीन्थ ऑफ जुलाई को है, यानी दो महीने पहले एग्जाम शिफ्ट हो गया। तो अगर सब कुछ प्रॉपर तरीके से रहा, ऊपर वाले से ये दुआ भी है कि सब चीज़ें प्रॉपर रहें, अब कोविड वोविड जैसा कुछ भी ना आए, दो साल हम लोग झेल ही चुके हैं, सारे बच्चे, सारे टीचर, सभी सभी लोग। तो अब अगर दो हज़ार तेईस के एग्जाम को हम देखें तो इसके होने की जो प्रोबेबिलिटी है ये मई में है कि मई में ये एग्जाम हो जाएगा। और मई में कब होता है? मई में एग्जाम जो पड़ता है वो हमेशा पहले संडे को पड़ता है और पहला संडे जो तेईस में पड़ रहा है वो सेवेंथ में सेवेंथ में ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री को आपका एग्जाम होने की प्रोबेबिलिटी है। अगर कोई भी आप जो आ, जैसे कोविड की सिचुएशन की बात करें या कोई भी अननेसेसरी डिले नहीं हुआ तो आपका जो neet का एग्जाम है ये सेवेंथ में ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री को होगा। अगर कोविड जैसी कोई सिचुएशन बनती या फिर अभी काउंसलिंग में डिले होता है तो उस सिचुएशन में कुछ चेंजेस हो सकते हैं, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली आपका जो neet दो हज़ार तेईस का एग्जाम है वो seventh of May twenty twenty three को होना चाहिए। तो जो आपकी स्ट्रेटजीज हैं, जो आपका syllabus है, आपको उसी तरीके से कवर करना है कि आपको सेवेंथ मई ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में अपना एग्जाम देना है। कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा और किसी टॉपिक के बारे में आप जानना चाहते हैं तो इसके बारे में भी जरूर आप बताइएगा, उसके बारे में हम वीडियो जरूर बनाएंगे। Best of luck.